सब्सक्राइब तो मैं चैनल और प्रेस्ट इस बेल आइकन विडियो नोटिफिकेशन्स एलो फ्रेंट असलाम वालेकुम रमजान रेसिपी सीरीज दे थी में आज हम बनाएंगे चिकन टी का सब सेंविच तो चले हम अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने कराई में वन टेबल स्पून आयल लिया है और उसमें वन टेबल स्पून जिंजर गालिक का पेस्स एड़ किया है हमने यह बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर पकाना है और जैसे ही यह लाइट गोल्डेन इश हो जाएगा हम इसमें अपना खीमा एड़ कर लेंगे मैंने चिकन खीमा लिया है हाफ कीजी हम वो एड़ कर लेंगे मैंने इसमें एडिशनल कोई वाटर एड़ नहीं किया था क्योंकि खीमा खुदी इतना अपना पानी छोड़ देता है कि हमें एड़ करने की नीट नहीं होती है पर अगर आपको नीट परें आपको लगे कि आपका पका नहीं है और आपको वाटर एट करना है उसका पानी सूक रहा है तो आप उसमें वाटर एट कर सकते हैं जिस तरीके से खीमे ने अपना पानी खुदी चोड़ा है यह फाइफ टू टैन मिनिट के बाद वाट पानी खुदी चोड़ देगा इसमें मैंने जो स्पाइस लिए वह मैंने रैड चिली फ्लेक्स सॉल्ट और ब्लैक पेपर लिया है यह आप एस पर टेस्स ले सकते हैं क्य करेंगे जैसे यह पानी सुख जाएगा देखें बिल्कुल इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं रहेगा यह बिल्कुल सुख जाएगा अब हमारी फीलिंग हो गई रैडी तो अब हम अपना सब सेंविच बनाना स्टार्ट करते हैं अच्छा मैंने इसमें फ्रेंच ब् चैनल स्टार्ट करT कर लिंगे मैंने सेलेट लीफ लिया है कुकुम्बर लिया है और टुमाटॉ लिया है और फिर हम सबसे पहले सालेट लिफ लगाएंगे एच्छे से आपको अगर नहींगाना क्विश फ्लिख नोगों को यह नहीं पीसंद दूते है तो हम नहीं यूज करेंगे फिर हमने जो chicken की feeling बनाइती हम वह इसमें डाश करेंगे अचा मैंने इसमें चिकन खीमा लिया है अगर आपको चिकन कीमा नेज़ने तो आप वह भी दाल सकते हैं वह ऑप्छ으면 मैंने चिकन कीमा इसलिए यूज़ किया है क्योंकि बिल्कुल छोटे चोटे होता है यह हर बाइट में आते तो मुझे यह पसंद है तो मैं जादा तर बर्गर वगरा में कीमा यूज़ करते हूं देन हमने एक सॉस बनाई है जिसमें हमने फूर टेबल स्पून मायोनीज और टू टेबल स्पून टॉमाइटो कैचप डाला है अब चिली टॉमाइटो कैचप भी डाल सकते है और वह हम दालके इसको अच्छे से स्प्राइट करेंगे काफी अच्छी सॉस होती है आप बर्ग हम डैटो टॉमाइटो कामधर शाज कमटार टॉमाइटो कामईा सकते हैं चीज स्पून और शेटर को मुक्स करके और में स्लाइस छीज स्पून में अच्छा होता ए च्छाँ अच्छा होता है चोटे चोटे पीसिस करके वो भी डाल दिये हैं इससे पहले भी अपनी पीवियस वीडियो में मैंने गालिक ब्रेड सिखाई दी तो मुझे काफी लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कि मैं फ्रेंच ब्रेड भी सिखाऊंगी कोई अपनी रेसिपी में तो आप गर पे भी ये ब जिले चे AP BUNZ भी बना सकते याप उससे गालिक ब्रेड भी बना सकते हैं वो बहुत यूसफुल होती है आप टॉट उससे काफी चीजे बना सकते हैं यह हमने इसमें चीज डाल दी और अब हम इससे बंद कर दिनging बचैई और मैंने पर बटर लगाइ और आपको नही लगा सकते हैं we 나왔ंके and filling as it is French bread की ही तरह होगी सबसे पहले हमें ने बन को half- reinט काप पिर हम bargaining ऑफ कैच़प दालेंगे और हम पर हम चुटे चुटे पीसे में cabbage taking Asian determine पिर जो हमने फिर उप्रेंब बॉर्शी फिलिंग बनाती हम वू दालेंगे तो। Hell अब हमारा बर्गर हो गया रैडी यह बहुत ही डिलिशियस और बहुत ही कोई की रैसपी अब सबको यह पसंद आई हो अगर आपको यह पसंद आई हो तो इसे लाइक और नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा ओके अला हाफिस